जय हिंद। मार्केट ने एक और लाइफ टाइम हाई बनाया, मार्केट 23,490 तक गया। अब यहां पर क्या हुआ, जब मार्केट ने हाई बनाया तो IPO वाली कम्युनिटी ने कहा कि भैया हम भी बहती गंगा में हाथ धोएंगे, हम भी लेकर आएंगे। अब कुछ साल पहले एक मूवी आई थी स्टैनले का डब्बा, अब आ रहा है स्टैनले का IPO, स्टैनले का IPO. अब देखेंगे कि IPO कैसा चल रहा है और फाइनली तो मैं बताऊंगा ही बताऊंगा कि हमें लगाना है या नहीं लगाना, और लगाना है तो कितने लिस्टिंग गेन तक एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. आज तबीयत थोड़ी सी डाउन है, ये धूप, एसी, ठंडा पानी, इन सब की वजह से थोड़ा सा कोल्ड हुआ है, तो हो सकता है आवाज़ हल्की सी कम है, बट मैं ना कोई एक्सक्यूज़ बनाना नहीं चाहता कि मेरी तबीयत डाउन थी तो मैं video नहीं बना पाया। ये वो नॉलेज हमेशा अप टू डेट रहना चाहिए। तीन दिन की छुट्टी है तो हमने कहा चलो हम भी थोड़ा सी मेहनत कर लेते हैं। Without wasting time deep dive करते हैं अपने एनालिसिस में। अभी जो हम लोगों ने पांच बेस्ट स्टॉक्स डाले थे जून के लिए, अब हुआ क्या था पता है, अप्रैल हमारा अच्छा गया था, दस परसेंट के आसपास गेंस आए, मई में माइनस छह सात परसेंट के आसपास गेंस आए, बट कुछ लोग ना वही हर बार की तरह अरे ये अरे अरे अरे, अब देखो एक हफ्ते में ही पूरा रिकवर हो गया। यहां पर देखो प्राज इंडस्ट्री सत्रह परसेंट देकर गया एक हफ्ते में ही, पांच दिन में रैमको चार percent, Birla cost to cost, Pennar तो बिल्कुल फ्लैट है, श्रेया शिपिंग तीन परसेंट, ओवरऑल four point seven nearly पांच परसेंट गेन्स बन गए एक हफ्ते में, पूरी रिकवरी हो गई। क्यों? क्योंकि आपने पेशेंस रखा, फंडामेंटली जो स्टॉक्स थे ना वो टेस्ट करे। चलो अब विदाउट वेस्टिंग टाइम देखते हैं कि IPO के टेबल पे कौन कौन से आईपीओ आ रहे हैं, हमने किस किस के एनालिसिस देख लिए और आज हम जो स्टैनले के एनालिसिस करने वाले हैं। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या न्यू यूजर हो, ये डी पाइपिंग के एनालिसिस भी मैं ऑलरेडी डाल चुका हूं। बजाज हाउसिंग फाइनेंस का IPO आने वाला है, इसका डीआरएचपी फाइल हुआ है, आरएचपी फाइल नहीं हुआ। यहां पर एक शेयर होल्डर्स कोटा के लिए कैसे एनालिसिस करना है देख लेना, सात आठ मिनट की ही video है। ये वो फाइव बेस्ट स्टॉक जिसकी हम बात कर रहे थे। अभी हम लोगों ने यहां पर एनालिसिस डाले थे क्रोनॉक्स के। क्रोनॉक्स में क्या हुआ जरा ये देखिए। क्रोनॉक्स में यहां पर मैंने बोला कि मैं लिस्टिंग गेन पर भी अभी सेम स्टेटस मेंटेन कर रहा हूं, बीस से चालीस परसेंट मार्केट में जहां पर ये वॉलेटिलिटी आई थी चार पांच जून के आसपास, रिमेंबर। और यहां पर हुआ क्या, have a look, dot to dot बीस इक्कीस परसेंट पर ही ओपन हुआ। क्योंकि हम लोग ना जो कैलकुलेशन करते हैं, बहुत ईपीएस देखता हूं मैं, पीई देखता हूं, टेबल पे कितना छोड़ा है, लास्ट टाइम ग्रोथ क्या थी, प्रॉफिट मार्जिन कितना आ रहा, उस टाइम कोई IPO आ रहा है या फिर नहीं आ रहा। सेम चीज हुई थी आईजीगो में, मैंने यहां पर बोला भैया सिक्सटी टाइम्स के आसपास ओवर सब्सक्राइब होगा और have a look ये नाइंटी एट टाइम्स ओवर सब्सक्राइब हुआ था। चलिए जी, ये सब बंद करते हैं, ये बंद कर दिया, ये बंद कर दिया और ये भी बंद कर देते हैं।
टेबल की बात करें तो यहां पर हमारे पास अब तीन IPO आने वाले हैं। डी के एनालिसिस ऑलरेडी मैंने डाल दिए, एक्मे फिनट्रेड के एनालिसिस मैं डालूंगा और स्टैनले के आज एनालिसिस हम लोग करने वाले हैं। बट इस बीच में एक बात ध्यान रखना, ये जो दोनों हैं ये दोनों क्लैश कर रहे हैं, उन्नीस इक्कीस, उन्नीस इक्कीस। चलिए जी नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। अब देखते हैं जरा स्टैनले के डब्बा में हमारे पास क्या है। Founded in 2007, Stanley Lifestyle Limited designs and manufacture super premium luxury and ultra luxury furniture. मतलब खुद ही डिजाइन करते हैं, इन हाउस ही मैन्युफैक्चरिंग है, थर्ड पार्टी नहीं है, खुद ही घर पे बना लो। Super premium luxury ultra luxury क्या furniture and sell it's through brand Stanley. ठीक है, किस किस में काम कर रहे हैं जरा वो भी समझ लेते हैं। डिवाइडेड इनटू फॉलोइंग कैटेगरीज। एक हो गया सिटिंग का, this include design, production, sale of sitting furniture such as sofa, sofa beds, recliner, dining chairs, poufs, bar stools etcetera etcetera. Cased goods हो गया, किचन कैबिनेट्स हो गया, मैट्रेस बेड्स हो गया, ऑटोमोटिव एंड अदर्स भी हो गया, जिसमें ये shoe, manufacture of shoes that can be customised to customer specifications, ये वो सब करते हैं। मतलब फर्नीचर से मेन इनका काम फर्नीचर का है। उसके अलावा भी जैसे किचन कैबिनेट्स हो गया, फिर उसके बाद सॉलिड कास्टिंग हो गया, ये वो सब में इनका काम बना हुआ है। तो देखो इंडस्ट्री तो ग्रोइंग इंडस्ट्री है, ये तो मानना पड़ेगा, इंडस्ट्री ग्रोइंग इंडस्ट्री है। बट यहां पर एक प्रॉब्लम पता है क्या है, यहां पर एक प्रॉब्लम यह है कि कई लोग क्या करते हैं, वो अपने आसपास की जो दुकानें होती है ना, जो वेंडर्स वगैरह होते हैं, घर के आसपास दुकानें हो गई, उनसे ज्यादा बाय करते हैं, जाते हैं देखते हैं, उनसे ज्यादा बाय करते हैं। क्योंकि जब ये लग्जरी, अगर आप जैसे यहां पढ़ोगे super premium luxury ultra luxury, तो इनके प्राइस पॉइंट भी थोड़ा सा महंगा रहेगा। ये उन, उन कस्टमर्स को ही टारगेट कर रहे हैं। ठीक है, एक बार जरा समझ लेते हैं कि इनके टेबल किस किस लिए कब कब आ रही है। तो IPO ओपन होगा 21 तारीख को, 25 तारीख तक IPO रहने वाला है। फिर वेडनेसडे यानी 26 तारीख को पता चलेगा किस किस को लकी ड्रॉ में से नाम निकला, किसका नहीं निकला, और रिफंड्स आएंगे 27 तारीख को और 28 तारीख को ये यहां पर लिस्ट होने वाला है। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, मोस्ट इंपॉर्टेंट फेस वैल्यू पहले से ही प्री स्प्लिट है दो रुपए, प्राइस बैंड रखा 359 टू 369, हम अप्लाई करने वाले हैं 369 पे, या कट ऑफ बॉक्स पे टिक कर देना। 40 शेयर्स का इन्होंने एक लॉट बना दिया। अब आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पे, कितना पैसा कंपनी के पास जाएगा, कितना पैसा बाहर जाएगा। तो कंपनी बोल रही है कि मुझे 537 करोड़ रुपए ही चाहिए, जिसमें से 200 करोड़ रुपए यानी समवॉट अराउंड 37% जो है वो मैं कंपनी के रिजर्व्स के खाते में डाल दूंगा और इक्विटी के खाते में डाल दूंगा, बट बाकी जो है 63% जो जाएगा ओएफएस में, ऑफर फॉर सेल में। ये चीज मैं ऑलरेडी कई बार बता चुका हूं, तो एक बार क्विकली ना दोबारा से बता देता हूं, क्योंकि कई लोग पता है क्या है, वो लोग नए नए video देखने आते हैं, तो जो नए व्यूअर्स हैं उनको भी नॉलेज मिलनी चाहिए। कंपनी ने कहा कि हमें फंड्स रेज करने हैं, हमें पैसे की जरूरत है, हमें आउटलेट खोलने हैं और बिजनेस एक्सपैंड करना है। अब इनके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन हो गया डेट या फिर उसको बोलेंगे लोन, जिस पर फिक्स्ड अमाउंट का इंटरेस्ट जाएगा ही जाएगा।
यहां पर कोई लेना नहीं, कोई देना नहीं, जी रहे हो मर रहे हो, सेल हो रही है नहीं हो रही है, प्रॉफिट हो रहा है नहीं हो रहा, लॉस हो रहा है, हमें ब्याज यानी और प्रिंसिपल भी, इंटरेस्ट भी चाहिए ही चाहिए। ये एक तरीके की लाइबिलिटी बन जाता है। अब बाकी की बात करें तो लोन के अलावा ऑप्शन बचता है इक्विटी का। यहां पर अच्छी बात क्या है, दस रुपए का शेयर इश्यू हुआ, हो सकता है दस का पांच सौ भी हो जाए, पांच सौ का पांच हजार भी हो जाए, ब्लू चिप बन जाए, और हो सकता है दस का जीरो भी हो जाए, यानी कि किंगफिशर बन गया, सहारा बन गया, बीसीजी बन गया, इतनी सारी कंपनीज है जो डीलिस्ट हो गई। अब यहां पर इक्विटी में दो ऑप्शन है। पहला प्राइवेट प्लेसमेंट। प्राइवेट प्लेसमेंट मतलब आप किसी बड़े प्लेयर के पास गए, एचएनआई के पास गए, एंजल इन्वेस्टर के पास गए और एफआईआई डीआई के पास गए, उसको बोला कि भैया मेरी कंपनी में इन्वेस्ट कर, जैसे कि शार्क टैंक हो गया, दो परसेंट इक्विटी दूंगा बीस लाख के बदले, उसने इन्वेस्ट कर दिया। इस केस में कंपनी stock market पर लिस्ट नहीं होगी। आपने कहा कि भैया मैं stock market के रूट के थ्रू जाऊंगा, यहां पे लिख लेते हैं stock market के रूट के थ्रू जाऊंगा, तो यहां पर आपकी कंपनी लिस्ट होगी और काफी सारे लोग आपके शेयर होल्डर्स बन जाएंगे। अब आपको उठाने थे पांच सौ सैंतीस करोड़, जिसमें से दो सौ करोड़ यानी कि सैंतीस परसेंट तो जाएगा कंपनी के खाते में, और बाकी जो है, बाकी जो है यानी कि तिरसठ परसेंट वो पैसा जाएगा सेलिंग शेयर होल्डर्स के पास, जिसके पास पहले से ही माल पड़ा हुआ है, माल पड़ा हुआ है, यानी आप IPO भरोगे पांच सौ सैंतीस करोड़ का, पर उसमें से सिर्फ सैंतीस परसेंट यानी दो सौ करोड़ जा रहे हैं कंपनी के पास। ये लॉजिक क्लियर हुआ? इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, बाकी जो आईपीओ आ रहे हैं उस हिसाब से भी इसको एनालिसिस कर लेना, मैंने जल्दी से बता दिया। चलिए जी नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, कितना कितना कोटा दिया है यहाँ पर। क्यूआईबी को देने वाले कि भैया आपको पचास परसेंट तक ही मिलेगा, रिटेल वालों को पैंतीस परसेंट मिलेगा और एचएनआई को पंद्रह परसेंट तक ही मिलेगा, नॉट लेस देन पंद्रह परसेंट। अगर हम फिल करेंगे तो हम इस कैटेगरी में जाने वाले हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर मुझे दिखाई दे रहा है कि कोटा यहां पर ज्यादा है, ये रहा, यहां पर कोटा ज्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं क्विकली, एक एक लॉट का साइज भी देख लेते हैं। एक लॉट है चौदह हजार सात सौ साठ रुपए का, और अगर थर्टीन लॉट्स यानी दो लाख तक एप्लीकेशन है तो रिटेल कैटेगरी में जाएगी। मैं अगर लगाऊंगा तो थर्टीन मल्टीपल्स में लगाऊंगा, बट डिफरेंट पैन अकाउंट है, क्योंकि मुझे इस कैटेगरी में ही रहना है। एच एन आई कैटेगरी में ऊपर जाना है तो दस लाख और दो लाख से ऊपर यानी फोर्टीन लॉट्स और सिक्सटी एट लॉट्स का यहां पर इन्होंने ब्रैकेट बना दिया। ठीक है जी, नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, फाइनेंशियल्स मोस्ट इंपॉर्टेंट, कितने लोग आपका माल खरीद रहे हैं जरा हमें वो बताइए, कच्चा चिट्ठा उससे नजर आ जाता है कि भैया कंपनी कितना माल बेच पा रही है। Full year, full year, full year, और ये है तीन क्वार्टर का, तो divide by three multiply by four वैसे कर लेना, इक्विवेलेंट बना लेते हैं। एसेट्स तीन सौ छियालीस करोड़ के एसेट्स थे, अच्छे खासे बढ़ गए, यहां पर अस्सी करोड़ से चार सौ बाईस करोड़ हो गए, पचास करोड़ से बढ़े तो ऑलमोस्ट चार सौ साठ करोड़ हो गए, फाइव एटी वन मैसिव ग्रोथ दिखाई दे रही है। जैसे मैंने बोला इंडस्ट्री तो अच्छी है तो एसेट्स तो ग्रो कर रहे हैं। रेवेन्यू से समझते हैं जरा, 200 करोड़ की सेल्स थी, ऑलमोस्ट 50% हो गई 300 करोड़ के आसपास, और फर्दर बढ़ गई यहाँ पे 425 करोड़। अब यह है 322 करोड़, बट यह है तीन क्वार्टर की, इक्विवेलेंट भी बनाओ तो भी 430 करोड़ ही आएगा, यानी कि इनलाइन ही है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। अब यहां पर प्रॉब्लम समझते हैं, यहां पर मार्जिन नहीं है कंपनी के पास। 200 करोड़ की सेल पे 2 करोड़ का प्रॉफिट, यानी कि 1% मार्जिन। दो तीन सौ करोड़ की सेल्स पे 23 करोड़ के आसपास का मार्जिन, समवॉट अराउंड 8% के आसपास मार्जिन है, ठीक है, बढ़ गया। फिर वापस आते हैं 425 करोड़ पे सिर्फ 35 करोड़ का मार्जिन, सिर्फ 35 करोड़ का मार्जिन, यानी कि हार्डली 9-8% के आसपास ही मार्जिन है। और अब 322 करोड़ पे 18% और मार्जिन ड्रॉप होकर रह गया 5%। तो मार्जिन देख रहे हो, यहां पर इस इंडस्ट्री में मार्जिन नहीं है। क्यों? क्योंकि ये हाई सेगमेंट को टारगेट कर रहे हैं, बना अच्छी चीज रहे हैं तभी लोग खरीद रहे हैं और महंगी बेच रहे हैं। अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, बोरोइंग्स और रिजर्व्स के सेक्शन पे। तो बोरोइंग और रिजर्व्स की बात करी जाए, रिजर्व्स 175, 191, 207, 225 स्लोली स्लोली स्टीडी ग्रो कर रहे हैं। बोरोइंग्स नील 6 करोड़, 9 करोड़, 30 करोड़, परसेंटेज वाइज देखो तो बढ़ रही है, बट 225 करोड़ के जब आपके पास रिजर्व्स पड़े हुए हैं तो 30 करोड़ की बोरिंग देके छुट्टी करो, यहां पर जो इंटरेस्ट बचेगा वो आपके शेयर होल्डर्स को पसंद आएगा। चलिए जी नेक्स्ट कुछ की इंपॉर्टेंट रेशियोज, रिटर्न ऑन, थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं, रिटर्न ऑन इक्विटी 8% के आसपास, कैपिटल एम्प्लॉयड 8%, रिटर्न ऑन नेटवर्थ 8%, price to book value 8 times थोड़ा सा हाई है, पैट मार्जिन 6% जो हम लोगों ने ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिया, ये थोड़ा सा लो है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट और फाइनल कि भैया पैसा किस किस लिए उठा रहे हो, जरा वो और बता दो हमें तो। चलिए जी, पैसा किस किस लिए उठा रहे हैं? Expenditure of opening new stores under the formats of Stanley Level Next, Stanley Boutique and Stanley Sofas and by Stanley वो, ठीक है, नए स्टोर्स वगैरह ओपन करेंगे। Expenditure for opening anchor stores, expenditure for the renovation of existing stores जो ऑलरेडी हैं उनकी मरम्मत वगैरह कराएंगे, और funding the capital expenditure requirement for purchasing new machinery. तो जिसलिए पैसा उठा रहे हैं तो वो तो काफी अच्छी चीज लग रही है। क्यों? केपेक्स करेंगे, नई मशीनरी खरीदेंगे और अच्छी इनकी आ, कहते हैं सेल्स बढ़ेगी, सेल्स बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगा, I should say output बढ़ेगा, और स्टोर्स वगैरह ओपन करेंगे जिससे सेल्स बढ़ेगी, ठीक है। फाइनली वर्डिक्ट पर आते हैं अपने, लाइए जी ब्लैंक पेज। 369 का प्राइस बैंड रखा था, 40 के शेयर्स के हिसाब से ओवर सब्सक्रिप्शन लिस्टिंग गेन, दोनों चीज मैं आपको यहां पर एक्सप्लेन करने वाला हूं। नंबर वन, पहली बात तो अप्लाई करने वाले हैं डेफिनेटली, सेगमेंट अच्छा है, कैटेगरी अच्छी है, प्रॉफिट मार्जिन थोड़े से कम नजर आ रहे हैं, बट एसेट्स बढ़ रहे हैं, रेवेन्यू बढ़ रहा है, ये सबसे अच्छी चीज लगी। और सेगमेंट मतलब जो इनके वर्टिकल्स थे वो अच्छे थे, और जिसलिए पैसा उठा रहे हैं वो भी अच्छा है। बट अब यहां पर एक ग्लिच, ग्लिच समझ आता हूं क्या है। डी डेवलपमेंट जो आ रहा है वो है 19 से 21 को, एक्मे फिनट्रेक जो आ रहा है वो भी है 19 से 21 को। ये दोनों का पैसा ही अनब्लॉक होगा कब? 25 तारीख को। अब 24 तारीख की रात तक या 25 तारीख के मॉर्निंग तक अनब्लॉक हो जाता है तो तो आप एक बारी को लास्ट डेट पर 25 तारीख को अप्लाई कर पाओगे। कई बार ग्लिच की वजह से अप्लाई नहीं कर पाए कि फंड्स अनब्लॉक, कई बार आपने देखा कि IPO नहीं भी मिलता तो भी फंड अटक जाते हैं, 2-3 दिन बाद अनब्लॉक होते हैं, तो ये IPO आपका रह जाएगा, तो ये IPO आपका रह जाएगा। अब समझ लेते हैं कि भैया क्या-क्या हिसाब होने वाला है। 369 multiply by 40 over subscription listing gain. Number 1, जैसा हम लोगों ने डिस्कस करा कि IPO, क्योंकि वहां पे अगर फंड अनब्लॉक नहीं हुआ तो इंपैक्ट तो आएगा ही आएगा। ओवर सब्सक्रिप्शन मैं जो एक्सपेक्ट करने वाला हूं वो समवॉट रहेगा 45 टाइम्स के हिसाब से कम कर दिया, यहां पर मैं रखता 65 70 टाइम्स, बट क्योंकि IPO क्लैश हो रहा है तो प्रोबेबिलिटी है हो भी जाए, प्रोबेबिलिटी है ना भी हो, 80% 90% हो जाएगा, 80-90% हो जाएगा। बट क्योंकि दो IPO का है, हो सकता है एक का हो एक का ना हो। ओवर सब्सक्रिप्शन की और लिस्टिंग गेन्स की बात करूं तो मैं यहां पर समवॉट अराउंड 18 टू 35% के आसपास लिस्टिंग गेन एक्सपेक्ट कर रहा हूं। 18 से 35% के आसपास लिस्टिंग गेन एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। इंडस्ट्री ग्रोइंग है, बट मोस्ट इंपॉर्टेंटली मैं अप्लाई करूंगा मल्टीपल लॉट्स में, 5 लॉट 7 लॉट, अगर फंड है 13 लॉट के लिए, but, but different PAN account से, मम्मी के अकाउंट से, पापा के अकाउंट से, कुत्ते के अकाउंट से, बिल्ली के अकाउंट से, ड्राइवर के अकाउंट से, चाचा के अकाउंट से, भाई के अकाउंट से, दोस्त के अकाउंट से, किसी के भी अकाउंट से, बट रिटेल कैटेगरी में, क्योंकि वहां 35% है और मेरी मल्टीपल एप्लीकेशन जाएंगी तो हो सकता है 10 में से एक आधा मेरे नाम की पर्ची भी आ जाए। जैसा मैंने यहां पर आईजीगो का भी डाला था कि मुझे एक लॉट वगैरह मिल गया क्योंकि मैंने मल्टीपल पैन अकाउंट से अप्लाई करा था। ये थे स्टैनले के IPO के डिटेल्ड एनालिसिस। video पसंद आया हो, यूजफुल लगा हो, समझ आया हो कुछ भी, दो चार व्हाट्सएप ग्रुप में या दोस्तों को video शेयर कर देना। That's it. Thank you for watching the video. Lots of love.